Hello students, welcome back. सबसे पहले तो जरा आप लोग यहाँ इस बोर्ड पर देखिए, मैंने आपके लिए कुछ सेंटेंसेस लिखे हुए हैं, जरा ध्यान से पढ़िएगा। चलिए मैं भी आपके साथ पढ़ता हूं। देखिए यहाँ पर क्या और कैसे सेंटेंसेस लिखे हुए हैं। पानी हमारे घुटनों के ऊपर आ गया था। ओके, क्या तुम उस महल के ऊपर चिड़िया को देख सकते हो? अच्छा, उस झील के ऊपर हमारा एक छोटा सा घर है। वह हमेशा अपने स्वेटर के ऊपर एक कोट पहनता है। हवाई जहाज पाकिस्तान के ऊपर से उड़ रहा था। बिजली के तार खेतों के ऊपर फैले हुए हैं। और इसी तरीके से यहाँ कुछ दो और सेंटेंसेस लिखे हुए हैं। इन सभी सेंटेंसेस में एक वर्ड कॉमन है, आपका ध्यान अभी तक पहुंच चुका होगा, फिर भी मैं आपको बतला देता हूं। एक वर्ड ये देखिए, इन सभी सेंटेंसेस में एक वर्ड है जो कॉमन है। देखिए यहां पर ये लिखे हुए, ये सारे के सारे सेंटेंसेस में एक वर्ड जो है वो कॉमन है, और वो क्या है? ऊपर। जी हाँ, अब जरा आप थोड़ा सा ये सोचिए कि अगर इन्हीं सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया जाए या आपसे कहा जाए कि इसको ट्रांसलेट इंग्लिश में करिए, तो ठीक है भाई कर लेंगे आप, लेकिन यहाँ इस ऊपर की अंग्रेजी क्या बनाएंगे आप? क्योंकि ऊपर हिंदी में तो हम हर जगह हर समय हर भाव के लिए हम ऊपर का प्रयोग कर देते हैं, बट इंग्लिश में ऊपर की पांच मीनिंग होती हैं या पांच शब्द होते हैं। जरा देखिए कौन कौन से, above, over, on, upon, up, ये सारे के सारे जो वर्ड्स हैं एक्चुअली ये prepositions हैं। और ध्यान दीजिए कि इन सभी प्रीपोजिशन का मीनिंग ऐसा ही कुछ निकलता है ऊपर, लेकिन वहां पर कुछ खास है जो हर प्रीपोजिशन में कुछ अलग-अलग है, कुछ डिफरेंस है, और वो डिफरेंस आपको यहां पर इन सेंटेंसेस को पढ़कर समझना होगा कि आखिर यहां पर ऐसी कौन सी सिचुएशन है जिस सिचुएशन में हम कभी Above का प्रयोग करेंगे, कभी Over का प्रयोग करेंगे। अच्छा, यहां पर और ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है जहां पर हम ऑन का प्रयोग करें या अपॉन या अप। मैंने तो ये आपको सिर्फ ये बतलाने के लिए लिखे हुए हैं कि इनकी मीनिंग भी ऊपर ही होता है, बट यहां पर ऐसे कोई सेंटेंसेस नहीं है जहां पर हम ऑन, अपॉन या अप का प्रयोग करेंगे। तो अब आप लोग जान गए होंगे कि इस वीडियो में मैं आपको डिस्कस करने जा रहा हूं Above एंड Over। अब यहां पर जो सेंटेंसेस लिखे हुए हैं, जरा थोड़ी देर वीडियो को पॉज करिए और फिर अपने मन से जरा सोचिए कि यहां पर आखिर इस ऊपर की इंग्लिश क्या बनाओगे या इस ऊपर की इंग्लिश क्या बनाओगे। जल्दी से जरा पॉज करिए। अब मैं आगे बढ़ रहा हूं और आपको बतलाता हूं यहां पर इस ऊपर और इस ऊपर की इंग्लिश आप Above एंड, ध्यान दीजिए यहां पर आप Above और Over दोनों का प्रयोग कर सकते हैं। अब आपको जानना पड़ेगा कि आखिर ऐसी कौन सी सिचुएशन होती है जहां पर हम ऊपर की अंग्रेजी दोनों ही बना सकते हैं, यानी Above भी बना सकते हैं और ओवर भी बना सकते हैं। ओके, अच्छा, फिर आगे आएंगे और यहाँ इस सेंटेंस को पढ़ करके देखेंगे तो एक ऐसी खास सिचुएशन है यहाँ पर कि हम इस ऊपर की अंग्रेजी अब हम ओवर नहीं बना सकते हैं, केवल और केवल Above बनाएंगे। ओके, अच्छा, अब इस सेंटेंस को देखते हैं, वह हमेशा अपने स्वेटर के ऊपर एक कोट पहनता है। अब यहां पर हम इस ऊपर की अंग्रेजी Above नहीं बल्कि केवल ओवर बनाएंगे, Above नहीं बना सकते हैं। ओके, हवाई जहाज पाकिस्तान के ऊपर से उड़ रहा था। अब यहां पर ऊपर से उड़ रहा था, अगर ऐसा कुछ है तो हम ओवर का प्रयोग करेंगे, और अगर यहां पर से ये से हटा दें, कुछ खास, अ, सेंस में अगर इसको बोले हैं हम, तो यहां पर इसका Above भी इसका प्रयोग कर सकते हैं इस सेंटेंस में। बिजली के तार खेतों के ऊपर फैले हुए हैं, यहां पर हम केवल और केवल ओवर का ही प्रयोग कर सकते हैं, Above का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। तापमान जीरो डिग्री से पांच डिग्री ऊपर है, यहां पर क्या यूज करोगे और यहां पर क्या यूज करोगे, यही सब कुछ तो मैं इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं। और Basic to Advanced वो सारे uses मैं आपको Above के बतलाने जा रहा हूं। हालांकि मैं आपको बीच-बीच में ओवर को भी डिस्कस करूंगा कि आप इन सिचुएशंस में ओवर का प्रयोग नहीं कर सकते हैं, इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेकर और अंत तक जरूर देखिएगा, तो फिर आपके सारे के सारे डाउट्स जो अभी तक होंगे, मैं एक छोटे से छोटे, जो छोटी सी छोटी बात आपके दिमाग में आ सकती है, उस छोटी सी छोटी बात को भी मैं यहां इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहा हूं। और सबसे ऑथेंटिक जो बुक है English Grammar की, उस बुक के जितने भी रेफरेंसेस हैं मैं यहां पर आपको डिस्कस करने जा रहा हूं। तो चलिए यहां से इस वीडियो को शुरू करते हैं और आज से हमेशा के लिए Above and Over के बीच जो डाउट्स बच्चों के बीच में होता है, उनके दिमाग में हमेशा ही कोई ना कोई कीड़ा ये काटता रहता है कि यार यहां पर Above होगा या फिर ओवर होगा। और बहुत सारे टीचर्स भी हैं जो वास्तव में डिफरेंट डिफरेंट बातें बतलाते हैं, इनको लेकर बुक्स भी आपको कंफ्यूज कर देती हैं। तो अब चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि मैंने यहां पर बहुत अच्छी रिसर्च करने के बाद authentic books and specially Michael Swan को स्टडी करने के बाद मैं आपके सामने लेकर के आ गया हूं एक बहुत ही स्पेशल वीडियो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो प्यारे बच्चों, इससे पहले कि मैं आपको साथ लेकर के concepts की गहराइयों में गोता लगाने लग जाऊं, आप एक काम जल्दी से कर दीजिए। सबसे पहला काम है आप लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ एक कमेंट भी ड्रॉप कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स को इन्हें शेयर भी कर दीजिए, और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अब चलिए चलते हैं और कॉन्सेप्ट नंबर वन देखते हैं। देखिए, ये कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आप लोगों के concepts ना जाने कितने लोगों ने कैसे कैसे खराब कर रखे हैं और उन खराब हो चुके concepts को अब आपको दुरुस्त करना है। देखिए, सबसे पहली बात यहां पर क्या है, Above या ओवर का जो मीनिंग होता है तो सबसे पहला मीनिंग होता है हायर देन, और सबसे ज्यादा जो मिस्टेक्स बच्चे लोग करते हैं या जो कंफ्यूजन बच्चे लोगों को होता है वो इसी मीनिंग को लेकर के होता है। आखिर कहां पर Above का प्रयोग करें और कहां पर ओवर का प्रयोग करें। In fact above and over इन दोनों की ही मीनिंग होती है हायर देन। मींस एक ही सिचुएशन को शो करने के लिए आप Above का भी प्रयोग कर सकते हैं और ओवर का भी प्रयोग कर सकते हैं। देखिए यहां पर जो कुछ भी लिखा हुआ है ये माइकल स्वान के द्वारा लिखा हुआ है, ये मेरा अपना कुछ लिखा हुआ नहीं है और ना ही मेरा अपना कॉन्सेप्ट है। क्लियर? अच्छा देखिए जरा यहां पर क्या लिखा हुआ है, हायर देन। Above और ओवर का हम प्रयोग कहां कहां पर कर सकते हैं। एट, एट का मतलब किसी एक पोजीशन पर, या टू यानी गति करते हुए अगर कोई चीज कहीं जाती है, हायर प्लेस पर जाती है, ठीक है ना। तो ध्यान रखिए एट और टू ए हायर प्लेस या a higher position than something और समवन। ओके, अच्छा इसको यहां पर माइकल स्वान जी ने देखिए जरा क्या लिख करके आपको बतलाया है। Above and over can both mean higher than, यानी उन्होंने स्पष्ट रूप से लिखा है कि Above and over इन दोनों का ही मतलब हायर देन हो सकता है, ठीक है ना, हायर देन। अब इसका क्या मतलब हुआ? हायर देन का मतलब हो, देखिए सबसे पहली बात तो यह है कि ये एक कंपैरेटिव डिग्री है। तो कंपैरेटिव डिग्री का मतलब क्या हुआ? अर्थात यहां पर दो चीजें हाई हैं, एक चीज इतनी हाई है और एक चीज इतनी हाई है, ठीक है ना। ध्यान से समझिएगा जरा कॉन्सेप्ट। तो यहां पर दो चीजों की हाइट को लेकर के और कंपैरिजन किया जा रहा है, ठीक। कॉन्सेप्ट को मैं यहां से बिल्ड करना शुरू कर रहा हूं, आप बहुत अच्छे से मेरे लॉजिक्स को सुनिएगा, ठीक है। अच्छा, तो इस हायर पोजीशन को, अब ये हायर पोजीशन यहां पर पैरेलल हो सकती है या इसी के ऊपर किसी दूसरी व-, एक कोई वस्तु होती है जो यहां तक गई और दूसरी वस्तु इसी के ठीक ऊपर इस पोजीशन में है, ठीक है। यानी दो पोजीशन हो सकती है। अभी मैं एक, अ, कोई मैं अच्छा आर्टिस्ट तो हूं नहीं, लेकिन फिर भी मैं एक डायग्राम बना करके आपको बतलाने का प्रयास करूंगा। ओके, पहले पूरी और पढ़ लेते हैं क्या कहते हैं। But above is more common with this meaning, यानी यहां पर जो मीनिंग, ये दो सेंटेंसेस उनकी ही अपनी बुक से लिए हुए हैं मैंने, और यहां पर देखिए उन्होंने क्या बतलाने का प्रयास किया है। अच्छे से जरा पढ़िए यहां पर क्या लिखा है। The water came up higher than our knees. अब ध्यान से सुनिए, ये मेरा घुटना है, ठीक है, कोई एक व्यक्ति खड़ा हुआ है, उसका ये पैर है। मैंने आपको पहले भी बतलाया कि मेरी, अ, एक्चुअली, अ, जो आर्ट है वो बिल्कुल भी बेकार है। ये सपोज ये घुटना है, जमीन से ये घुटना कुछ ऊंचाई पर है, ठीक है। अब यहां से वाटर का लेवल ऐसे बढ़ता चला जा रहा है, बढ़ता चला जा रहा है, और ये ऊपर जाकर के यहाँ इस पोजीशन पर पहुंच गया। तो देखिए घुटने की ऊंचाई ये है और पानी की ऊंचाई ये हो गई, ठीक है। अब इस ऊंचाई को शो करने के लिए ध्यान दीजिए, हम यहाँ पर हायर देन, यही तो है, यही तो बतलाया जा रहा है कि पानी घुटने से ऊपर आ गया है, यानी घुटना भी ऊपर है और पानी की ऊंचाई है वो भी ऊपर ही है। तो ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर दो चीजें होनी चाहिए। क्या, जब कंपैरिजन होगा तो दो कोई ऑब्जेक्ट्स होंगे और उन दो ऑब्जेक्ट्स की ऊंचाई को, हाई, हाई का मतलब ऊंचा, तो दो ऑब्जेक्ट्स की ऊंचाई को देखा जाए और एक, एक जो ऑब्जेक्ट है उसकी ऊंचाई को और ऊंचा बताया जाए। तो इस पोजीशन को बतलाने के लिए इनफैक्ट क्या है कि Above और Over इन दोनों का ही प्रयोग किया जा सकता है। तो इस सिचुएशन में उन्होंने लिखा हुआ है, अब जो मैं लिखने जा रहा हूं उन्होंने कहा है क्या, the water came up over भी आप यहां पर लिख सकते हैं, मींस ओवर और Above, इन दोनों का ही प्रयोग किया जा सकता है। और आपने कई बुक्स में यह भी पढ़ा होगा कि ओवर एंड Above को कई स्थानों पर इंटरचेंजेबली यूज किया जा सकता है। कहां पर किया जा सकता है, मेरे साथ बने रहिए, मैं सारी छोटी सी छोटी जो बातें हैं वो मैं आपको जरूर बतलाऊंगा। तो उन्होंने अपनी बुक में लिखा है माइकल स्वान जी ने कि इस सेंटेंस के लिए हम इन दोनों का यूज कर सकते हैं और ग्रामेटिकली ये बिल्कुल करेक्ट है, बट इसके आगे उन्होंने लिखा है Above is more common. इस मीनिंग में Above मोर कॉमन है, कॉमन माने अधिक प्रचलित है, ओवर इस मीनिंग के लिए ज्यादा प्रचलित नहीं है। बट जहां तक ग्रामर की बात आई तो ग्रामेटिकली ये दोनों ही करेक्ट हैं क्योंकि ये दोनों ही सेम मीनिंग को कन्वे कर रहे हैं। ओके, अच्छा एक और सेंटेंस यहां पर देखिए, can you see the bird, क्या आप उस चिड़िया को देख सकते हैं? किस चिड़िया को? जो हायर देन the palace है, यानी इस पैलेस के ऊपर। तो अब आप ध्यान दीजिए, कोई पैलेस है, क्लियर, सपोज ये एक पैलेस, ये कोई मकान खड़ा हुआ है, इस मकान के ऊपर वास्तव में एक चिड़िया की पोजीशन हो सकती है। क्या, एक बर्ड है और उस चिड़िया की पोजीशन यहां पर भी हो सकती है और यहां पर भी हो सकती है। ध्यान दीजिए, ये पोजीशन क्या है, इस पैलेस से ठीक ऊपर है, और ये जो पोजीशन है ये पैलेस से ठीक ऊप-, ठीक ऊपर तो नहीं है बट वास्तव में ऊपर है। तो चिड़िया यहां पर भी हो सकती है, ठीक है ना, जो भी चिड़िया का जो, भाई मैं तो आर्ट बिल्कुल भी नहीं आती, ये चिड़िया यहां पर भी हो सकती है और ये चिड़िया यहां पर भी हो सकती है, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, आपको मैं बतलाने का प्रयास क्या कर रहा हूं, जो उन्होंने समझाने का प्रयास किया है वो ये, मेरे रिसर्च के बाद जो सामने आया है वो ये है कि देखिए Above का प्रयोग इस पोजीशन के लिए भी कर सकते हैं, यानी इस बिल्डिंग और इस, इस बिल्डिंग की ऊंचाई और इस चिड़िया की ऊंचाई को अगर बतलाना है, इस पोजीशन को अगर इस लोकेशन को बतलाना है, तो इस लोकेशन के लिए भी हम Above का प्रयोग कर सकते हैं।
और इस लोकेशन के लिए भी हम Above का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन इस लोकेशन के लिए या इस ऊंचाई के लिए या इस पोजीशन के लिए हम ओवर का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। ध्यान दीजिए, इसके लिए तो हम ओवर का प्रयोग कर सकते हैं, यानी जो चीज डायरेक्टली किसी चीज के ऊपर है उस सिचुएशन को शो करने के लिए हम ओवर का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन Above का प्रयोग हम दोनों ही सिचुएशंस को प्रकट करने के लिए कर सकते हैं। अभी आगे एग्जांपल आएगा, मैं इसी चीज को और एक्सप्लेन करूंगा। देखिए, अब यहां पर जो हायर देन लिखा हुआ है ये उन्हीं के द्वारा लिखे हुए सेंटेंसेस हैं। अगर आप चाहें तो माइकल स्वान की बुक में पेज नंबर सिक्स में, सॉरी पेज नंबर थ्री में पॉइंट नंबर सिक्स को आप जरूर देख लीजिएगा, तो वहां पर सेम ऐसे ही सेंटेंसेस, यहाँ इस बर्ड के स्थान पर हेलीकॉप्टर लिखा हुआ है, तो अच्छे से आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पर भी ओवर या Above इन दोनों का ही प्रयोग किया जा सकता है, बट ये Above इन सिचुएशंस में, इन स्थितियों के लिए ज्यादा कॉमन है। कॉमन इसलिए है क्योंकि इस बर्ड की पोजीशन हो सकता है कि ये जो बिल्डिंग है या पैलेस है, इस पैलेस के ऊपर जो बर्ड है वो यहीं पर इर्द गिर्द इर्द गिर्द घूम करके और उड़ रही है, उड़ रही है, उड़ रही है, ठीक है ना। तो इन स्थितियों के लिए आप ओवर का प्रयोग भी कर सकते हैं और Above का भी प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन सपोज अगर कोई चिड़िया यहां से उड़नी शुरू होती है और इसको क्रॉस करती है, मूव करते हुए इसे क्रॉस करती है, नॉन टचिंग पोजीशन में अगर इसे क्रॉस करती है, तो यहां पर हम फिर केवल ओवर का ही प्रयोग करेंगे, Above का प्रयोग नहीं करेंगे। तो इन छोटी-छोटी बातों को बहुत अच्छे तरीके से आपको समझना होगा। चलिए जरा कुछ और सेंटेंसेस लिखे हैं, उनमें हम कुछ और बातों को समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, the plane was flying higher than the clouds. अब अच्छे से देखिए, पृथ्वी से क्लाउड्स भी ऊपर हैं यानी ऊंचाई पर हैं, और प्लेन भी। सपोज ये, ये प्लेन है, ठीक है ना, ये प्लेन बना हुआ है, राइट, और यहां पर ये जो बादल हैं, ये बादल, ठीक है, तो क्लाउड्स के ऊपर ये प्लेन जो है क्या कर रहा है, उड़ रहा है, ठीक है। तो इसकी ऊंचाई नंबर एक तो इन बादलों से कैसी है, सीधे ऊपर की ओर है, डायरेक्टली ओवर है, तो यहां पर हम ओवर का प्रयोग भी कर सकते हैं और साथ ही साथ हम यहां पर Above का प्रयोग भी कर सकते हैं, ठीक है। Above, चूंकि Above का प्रयोग आप कहां पर कर सकते हो, इन दोनों ही पोजीशंस के लिए कर सकते हो। यहां पर भी अब अगर क्लाउड्स, सपोज क्लाउड्स इधर हैं इस ऊंचाई पर, और अगर कोई प्लेन इस ऊंचाई पर है, दोनों की ऊंचाई तो ठीक ऊपर नहीं भी है, तब भी हम वहां पर Above का प्रयोग कर सकते हैं, इस लेवल के लिए भी और इस लेवल के लिए भी, यानी जहां पर वो ठीक बादलों के ऊपर है उस लेवल को बताने के लिए भी हम Above का प्रयोग कर सकते हैं। और अगर वो बादलों के ठीक ऊपर नहीं है बल्कि दूसरी जगह से उसकी हाइट ऊपर है तो भी हम Above का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन ओवर का प्रयोग फिर वही बात, अगर ये बादल ऐसे हैं और प्लेन कुछ ऐसे कर रहा है कि बादलों को क्रॉस करता हुआ चला जा रहा है, तो मूविंग पोजीशन में आपको ओवर का प्रयोग करना है मूविंग पोजीशन यहां पर भी है, देखिए यहां पर भी वो मूव कर रहा है, बट वो बादलों को क्रॉस नहीं कर रहा है, उनके ऊपर ऊपर एक पैरेलल वे पे वो चला जा रहा है, ठीक है। तो इस पोजीशन में हम Above का प्रयोग यहां पर कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई सपोज मैं यहां पर खड़ा हूं, मेरे सिर के ऊपर से अगर कोई बर्ड निकल जाए मूव करते हुए, तो वहां पर इस सिचुएशन के लिए हम ओवर का प्रयोग करते हैं। तो बहुत अच्छे तरीके से आप इन सब चीजों को समझते चलिएगा। देखिए अब एक और सिचुएशन है यहाँ पर, the picture hangs higher than the window. ध्यान दीजिए, higher than the window. Suppose एक दीवार है, ये एक दीवार है, ठीक है ना, इस दीवार पर यहां पर एक विंडो है, तो जमीन के जो तल है उससे ऊपर एक विंडो है, यानी इस विंडो की ऊंचाई भी है। और कंपैरेटिवली कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है यहां पर, पिक्चर। तो अब पिक्चर की पोजीशन अगर आप Above लिखेंगे तो ये दोनों ही हो सकती हैं। पिक्चर एक्चुअली इस खिड़की की तुलना में यहां पर हो सकती है दीवार पर, ध्यान दीजिएगा यहां पर भी हो सकती है और इसके ठीक ऊपर भी हो सकती है। इन दोनों ही सिचुएशंस को शो करने के लिए आप Above का प्रयोग कर सकते हैं। किसका? Above. तो आप यहां पर लिख सकते हैं the picture hangs above the window, ठीक। आप यहां पर क्या कर सकते हैं, Above the window लिख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अब अगर आपको ये लिखना है कि यहां पर ये इस स्थान पर इसकी लोकेशन को आप दर्शाना चाहते हैं, तो यहां पर आप Above भी लिख सकते हैं और साथ ही साथ ओवर भी लिख सकते हैं। तो ध्यान दीजिए कि Above एंड Over इन दोनों की ही मीनिंग होती है हायर देन। क्लियर? अच्छा, यहां पर मैंने कुछ लिखा है, देखिए स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है, आप इसे नोट भी कर सकते हैं। देखिए Above का जो मतलब होता है वो ये होता है not directly या डायरेक्टली ओवर, ठीक है। ध्यान दीजिए, ओवर का मतलब के ऊपर, तो डायरेक्टली ऊपर भी हो सकता है और not directly ऊपर भी हो सकता है, ठीक है। ध्यान दीजिए, ये नॉट, ये, ये जो यहां पर ये जो पिक्चर है इस विंडो से ठीक ऊपर नहीं है बल्कि थोड़ा सा अलग हट करके है, बट ऊंचाई लिए हुए है इस विंडो की तुलना में। ओके, और यहां पर ओवर का मतलब होता है डायरेक्टली ओवर, ठीक है। वैसे ओवर के तो बहुत सारी मीनिंग्स हैं, इस एक वीडियो में मैं आपको थोड़ा सा कंपैरेटिवली आपको बतलाता हुआ चल रहा हूं कि आखिर Above एंड Over के बीच हमें कहां पर ओवर को प्रेफर करना चाहिए और कहां पर हमें Above को प्रेफर करना चाहिए। मैं यहां पर पूरा डिटेल में आपको ओवर इस वीडियो में आपको पढ़ाने नहीं जा रहा हूं, ओवर तो मैं आपको अगले वीडियो में, चूंकि यहां पर Above के तो केवल छह या सात मीनिंग है, इसके सात आठ uses हैं, लेकिन ओवर के तो और भी बहुत सारे uses हैं जो सबको मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा अगले वीडियो में। तो यहां पर जरा देख लीजिए क्या है, there is a house above the lake. अब यहां पर अगर मैं Above का यूज कर रहा हूं तो इसका मतलब क्या है भाई, लेक के ठीक ऊपर तो कोई हाउस हो नहीं सकता।
लेक मीन्स झील, झील के ठीक ऊपर कोई घर तो बन नहीं सकता, ठीक है ना। तो अब वहां पर हम इस सिचुएशन, अगर लेक के ठीक ऊपर है तो ओवर का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन यहां पर इस हाउस की जो पोजीशन है वो क्या है, लोकेशन क्या है, लेक है, जमीन पर आ, एक झील है, उस झील से ऊपर कहीं पहाड़ी हाड़ी होगी, उसके ऊपर अगर वो घर बना हुआ है तो जो झील की सतह है, जो लेवल है, उससे ऊपर बना हुआ है घर, तो ठीक ऊपर नहीं बल्कि थोड़ा सा परे हट करके। तो ध्यान दीजिए, Above का मतलब not directly over होता है, डायरेक्टली ओवर भी होता है लेकिन not directly over भी होता है। इस सिचुएशन के लिए मैंने बतलाया, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से आपको यहां पर यह बात जरूर समझ में आई होगी कि ओवर का प्रयोग और Above का प्रयोग कहां पर किया जाना चाहिए, यही वास्तव में असली कॉन्सेप्ट है। अन्यथा मैंने तो बहुत सारे लोगों को देखा है, रिसर्च भी बहुत सारी करी है, अलग-अलग लोग यूट्यूब पर भी अलग-अलग लोग न जाने क्या-क्या बतलाने में लगे हैं कि वर्टिकल अगर ऊंचाई हो तो हम Above का प्रयोग करते हैं या ओवर का प्रयोग करते हैं, और अगर ये कोई लेवल वाली ऊंचाई हो तो इस लेवल को लेकर के हम यहाँ पर Above का प्रयोग करते हैं, इसके लिए हम ओवर का प्रयोग करते हैं। सब बकवास है, ये ऐसा कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। कॉन्सेप्ट मैंने आपके सामने ये बतला दिया जो कुछ भी है। अगर अभी भी कोई डाउट है तो वीडियो को रिवाइंड करो और इसे एक बार फिर से पूरा का पूरा सुन लीजिए। जी हाँ, हायर देन के मीनिंग के लिए हम ओवर एंड Above दोनों को इंटरचेंजेबली यूज कर सकते हैं, लेकिन ये छोटी-छोटी बातें जो मैंने आपको बतलाई इनको हमेशा याद रखिएगा। तो प्यारे बच्चों, पिछली स्लाइड में जो कॉन्सेप्ट मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा था उसी कॉन्सेप्ट से रिलेटेड एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो मैं बतलाना भूल गया। चलिए अब मैं आपको बतला देता हूं। देखिए यहां पर हायर देन की मीनिंग को कन्वे करने के लिए हम Above या ओवर का प्रयोग इंटरचेंजेबली कर सकते हैं, लेकिन केवल और केवल इस पोजीशन यानी इस फिजिकल पोजीशन को बतलाने के लिए हम Above या ओवर का प्रयोग इंटरचेंजेबली कर सकते हैं। लेकिन ध्यान दीजिए, इस पोजीशन को बतलाने के लिए यानी मेटाफरिकल पोजीशन को बतलाने के लिए हम केवल और केवल Above का प्रयोग कर सकते हैं, न कि ओवर। ओवर का प्रयोग हम मेटाफरिकल पोजीशन को बतलाने के लिए नहीं करेंगे जब हम हायर देन के सेंस में इसका प्रयोग करेंगे। अब आपको लग रहा होगा सर कि ये फिजिकल पोजीशन क्या है और मेटाफरिकल पोजीशन क्या है, तो बहुत ही सिंपल सी बात है, कुछ बड़ी बात नहीं है। देखिए जरा, फिजिकल पोजीशन की बात सिंपल सी है कि जिन दो चीजों के बीच में तुलना की जा रही है, सपोज ये एक बिल्डिंग है और इस बिल्डिंग के ऊपर एक कोई फिजिकल ऑब्जेक्ट है, अब वो कोई बलून हो सकता है, कोई बर्ड हो सकती है, ठीक है ना। तो एक फिजिकल, इसमें एक बॉडी है, एक फिजिकल बॉडी है अगर बिल्डिंग की बात करें, और अगर ये एक बर्ड है तो उसकी भी अपनी एक फिजिकल बॉडी है, यानी एक स्थूल शरीर है जिसको हम देख सकते हैं।
ये फिजिकल पोजीशन है, ओके, अर्थात जो हमें दिखाई पड़ता है, शरीर दिखाई पड़े, वो फिजिकल पोजीशन। तो जब हमें फिजिकल पोजीशन बतलानी होती है और हायर देन के सेंस में हमें यूज करना होता है, तो हम इन पोजीशंस को शो करने के लिए Above या ओवर का प्रयोग इंटरचेंजेबली कर सकते हैं। लेकिन ध्यान दीजिए, मेटाफोरिकल पोजीशन क्या है? मेटाफोरिकल पोजीशन यह है कि हम किसी व्यक्ति के रैंक को बतलाएं। ध्यान दीजिए, अगर कोई व्यक्ति रैंक में, पद में किसी से बड़ा है, ऊंचा है, ठीक है, तो अब कोई व्यक्ति अगर रैंक में ऊंचा है तो फिजिकली तो वो किसी से ऊंचा है नहीं, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिए, जैसे कोई महत्व में कोई ज्यादा ऊंचा है, ठीक है, या कोई सोशल स्टेटस में अगर कोई अधिक ऊंचा है, तो ये मेटाफोरिकल पोजीशन होती है और वहां पर भी हायर देन का ही सेंस होता है। यानी कोई एक व्यक्ति पद में कोई ऊंचा हो तो पद में ऊंचा होना वो एक मेटाफोरिकल पोजीशन है, ठीक है ना। तो ऐसी पोजीशन को शो करने के लिए हम Above का ही प्रयोग करते हैं, ना कि ओवर। ध्यान दीजिएगा, जैसे यहां पर कुछ सेंटेंसेस लिखे हुए हैं, देखिए जरा पहला सेंटेंस क्या लिखा है, a captain in the navy ranks higher than a captain in the army. यानी यहां पर दो व्यक्तियों के बीच तुलना हो रही है, कैसी? A captain in the navy, यानी नेवी का जो कप्तान होता है और आर्मी का जो कप्तान होता है, इन दोनों के बीच तुलना की जा रही है, लेकिन उनकी फिजिकल कंपैरिजन नहीं की जा रही है कि फिजिक यानी उनका शरीर थोड़ा ऊंचा है, किसी एक से ऊंचा है, नहीं, वहां पर उनका जो रैंक है, रैंक क्या है, ये एक मेटाफेरिकल पोजीशन है, ना कि फिजिकल पोजीशन, और उसकी उस मेटाफोरिकल पोजीशन को हाई बतलाया जा रहा है, हायर देन। तो अब यहां पर इस हायर देन के स्थान पर अब हम ओवर का प्रयोग नहीं कर सकते हैं, अब यहां पर हम केवल और केवल Above का प्रयोग करेंगे। याद रखेंगे क्या इस बात को? तो अब यहां पर हम इंटरचेंजेबली इन दोनों का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। इस बात को मैं आपको बतलाना पिछली स्लाइड में भूल गया था। देखिए जरा, ही सी मैरिड Above हर। अब इसका क्या मतलब है? Above हर, उसने शादी कर ली, अपने से ऊपर शादी कर ली। जी हाँ, हम ऐसा सेंटेंस बोल सकते हैं, लेकिन वहां पर कोई फिजिकल पोजीशन किसी की नहीं बतलाई जा रही है। क्या है इस सेंटेंस का मीनिंग, क्या है इसका मतलब? यह है कि उस लड़की ने मैरी शादी कर ली समबडी, किसी एक ऐसे व्यक्ति से जो कहां से है, from a higher social class, यानी किसी हायर सोशल क्लास से है, यानी सोशल स्टेटस बतलाया जा रहा है, सामाजिक जो वर्ग होता है, तो एक समाज के कई तबके होते हैं, तो अपने वर्ग या अपने तबके से ऊपर के तबके में अगर किसी ने शादी करी है तो फिर उस मेटाफोरिकल पोजीशन को हायर देन वाली उस मीनिंग को कन्वे करने के लिए हम यहां पर केवल Above का प्रयोग करेंगे, राइट। अच्छा, अब चलिए जरा यहां पर देख लेते हैं तीसरा सेंटेंस क्या है।
ऑफ ग्रेटर इंपॉर्टेंस, ये भी वास्तव में क्या है, एक मेटाफोरिकल पोजीशन ही है। अच्छे से देखिए, I rate Sachin Tendulkar, मैं सचिन तेंदुलकर को रेट करता हूं, ठीक है, of greater importance than most other player, यानी एक तरफ बहुत सारे, बहुत सारे प्लेयर्स हैं और एक तरफ सचिन तेंदुलकर हैं, ठीक है। अब हम यहां पर देख रहे हैं कि सचिन तेंदुलकर का महत्व दूसरे प्लेयर्स से मैं अधिक रेट कर रहा हूं, तो सचिन तेंदुलकर की फिजिकल पोजीशन को नहीं मैं रेट कर रहा हूं, बल्कि उसके इंपॉर्टेंस को मैं रेट कर रहा हूं, ठीक है। तो आप इस मीनिंग को कन्वे करने के लिए आप ऑफ ग्रेटर ये सब कुछ छोड़ करके आप सिंपली इस खूबसूरत से प्रेपोजिशन का प्रयोग कर सकते हैं Above, ठीक है ना। अब इसका वही मीनिंग हो गया, ध्यान दीजिए, I rate Sachin Tendulkar above most other players, अगर मैं ये बात कहता हूं तो वही बात कह रहा हूं, यानी I rate Sachin Tendulkar of greater importance than, of greater importance than most other players, उसी की मीनिंग को कन्वे करने के लिए यहां पर आप केवल क्या कर रहे हैं, Above का प्रयोग कर रहे हैं। बट ध्यान दीजिए भाई, ये सभी क्या है, मेटाफोरिकल पोजीशंस हैं, इनके लिए यहां पर आप ओवर का प्रयोग नहीं कर सकते हैं, यहां पर इन दोनों का प्रयोग आप इंटरचेंजेबली नहीं कर सकते हैं। ओके, चलिए अब देखते हैं अगली बात क्या है। Above का एक और मीनिंग होता है और वो मीनिंग होता है रिटन बिफोर। आप हमेशा ही Above का मतलब ऊपर ऊपर ऐसा ही आप लगाते रहते हो। यहां पर जो एग्जाम्पल्स लिखे हैं शायद यहां पर भी आप ऊपर ही इसका मीनिंग लग-, लगाओगे, लेकिन वहां पर ऊपर उसका मीनिंग नहीं होता है, उसका मीनिंग होता है पहले लिखा हुआ। तो अब जब किसी बुक की बात आ जाती है, किसी रिटन नोट्स की बात आ जाती है, तो जो हम पहले लिख चुके हैं, अब वो पहले लिखा हुआ पिछले पन्ने में भी हो सकता है और 10 पेज पहले भी हो सकता है, ठीक है ना। तो पहले लिखा हुआ के सेंस को कन्वे करने के लिए भी हम Above का ही प्रयोग करते हैं। जैसे एक सेंटेंस एज मेंशन्ड Above, जैसा कि मैंने पहले लिखा था, पहले मैंने बतलाया, मैंने ही एक सेंटेंस बतलाया था आपको, the picture hangs above the window, ऐसा एक सेंटेंस मैंने आपको लिख करके बतलाया था पिछली स्लाइड में। अब यहां तो कुछ ऊपर लिखा नहीं है, लिखा है क्या ऊपर? ये वाला सेंटेंस यहां पर तो मैंने मेंशन नहीं किया इस स्लाइड में कि यहां पर अगर इसकी ऊंचाई आप देख रहे हो तो यहां पर तो ऐसा कुछ लिखा नहीं, नहीं जी, मैंने पिछली स्लाइड में लिखा था, यानी पिछले पेज में लिखा था, ठीक। तो उस पिछले पेज में यानी जो मैं पहले लिख चुका हूं, इस मीनिंग को कन्वे करने के लिए आप यहां पर Above का प्रयोग कर रहे हैं। हालांकि ये यहां पर प्रेपोजिशन के रूप में नहीं, एडवर्ब के रूप में लिखा हुआ है। ओके, एक और सेंटेंस देखिए, for the prices and delivery charges, prices और डिलीवरी चार्जेस के लिए देखिए क्या, सी Above, ऊपर देखिए। ऊपर देखिए का मतलब यहां ही नहीं कि इसी पन्ने पर या इसी पेज में ऊपर कहीं लिखा है, नहीं, इस पेज के पहले यानी पिछले 2-3 पेजेस पहले भी हो सकता है। हाँ, यहाँ पहले अगर यहाँ ऊपर भी लिखा है तो इसी के पहले मैंने जो लिखा है उसको आप देखिए। तो यहाँ पर Above का मतलब रिटर्न बिफोर होता है, न कि यहाँ ऊपर का मतलब ओवर, ऐसा कहीं कुछ नहीं है। ऊपर इसका मीनिंग नहीं होता, बल्कि रिटर्न बिफोर इसका मीनिंग होता है। तो ये तो हुए आपके तीन मीनिंग। अब चलिए बढ़ते हैं आगे और अब उस एक और इंपॉर्टेंट मीनिंग को देखते हैं जहां पर बच्चे लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज होते हैं, और वो है मोर देन। अब इस स्लाइड में मैं एक ऐसा कॉन्सेप्ट डिस्कस करने जा रहा हूं जहां पर आप Above एंड Over को इंटरचेंजेबली यूज कर सकते हैं, लेकिन वहां पर भी प्रेफरेंसेस हैं। मैंने एक डेफिनेशन लिखी हुई है, माइकल स्वान ने ही उस डेफिनेशन को लिखा हुआ है, जरा ठीक से पढ़िए और समझिए उस कॉन्सेप्ट को। देखिए यहाँ पर मैं क्या डिस्कस करने जा रहा हूं, पहले तो ये बतला देता हूं। देखिए Above एंड Over इन दोनों का ही मतलब होता है मोर देन। मोर देन का मतलब किसी भी मात्रा या संख्या से अधिक, ठीक है ना। तो समथिंग का मतलब कोई भी वस्तु होगी उसकी जो मात्रा या जो संख्या होगी उससे अधिक के सेंस में आप ओवर एंड Above इन दोनों का ही प्रयोग कर सकते हैं। अब देखिए यहां पर माइकल स्वान जी ने क्या लिखा हुआ है। देखिए above and over can both mean, यानी Above और ओवर इन दोनों का ही मतलब हो सकता है मोर देन। लेकिन यहां पर ध्यान दीजिए कि इस ओवर एंड Above को हम इंटरचेंजेबली यूज कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी सी सावधानी अगर आप बना करके रखेंगे तो जो प्रचलन में है उसे अगर आप यूज करेंगे तो वो ज्यादा अच्छा रहेगा और फिर आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। But above is commonly used in relation to a minimum level. ध्यान दीजिए, जब Above का मीनिंग मोर देन होता है तो हमें Above का प्रयोग करना चाहिए वहां पर जब हम किसी मिनिमम लेवल से कंपैरिजन करें, यानी एक साइड में एक मिनिमम या फिक्स्ड लेवल हो। देखिए मिनिमम लेवल या फिर फिक्स्ड पॉइंट हो, ओके, तो किसी मात्रा का मिनिमम लेवल हो या फिर किसी मात्रा का एक फिक्स्ड पॉइंट हो, उस फिक्स्ड पॉइंट से अधिक की अगर हम बात करते हैं तो वहां पर हमको Above का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। अच्छा, मेजरमेंट ऑफ टेम्परेचर, जहां पर टेम्परेचर को मेजरमेंट करने की बात है वहां पर भी आपको Above का प्रयोग करना चाहिए। जहां पर हाइट, हाइट के बीच में कंपैरिजन हो तो एक मिनिमम या फिक्स्ड जो पॉइंट होता है उस पॉइंट से अगर हम हाइट की बात करते हैं, और वो भी वर्टिकल हाइट की जब बात करते हैं, and in other cases of vertical scale, यानी जब हम स्केल, जब कोई मापन हो, मापन यंत्र हो या कोई स्केल हो, उस स्केल से जब हम वर्टिकल हाइट यानी अधिक से अधिक की तुलना में अगर हम जब बात करते हैं तो वहां पर हमको Above का प्रयोग करना चाहिए। ये प्रचलन में है। हालांकि इसके आगे जो मैं बतलाने जा रहा हूं वहां पर कई बार विरोधाभास आपको देखने को मिलेगा। देखिए आगे क्या लिखा हुआ है, वेयर एज, जबकि ओवर इज यूज्ड, जबकि ओवर का प्रयोग किया जाता है विद नंबर्स, नंबर्स के साथ में हमें कॉमनली यूज करना चाहिए, ओवर का प्रयोग करना चाहिए हमको, ठीक है ना। एजेस, जहां पर उम्र नंबर्स में दी हुई हो वहां पर हमको ओवर का प्रयोग करना चाहिए, ना कि Above का प्रयोग करना चाहिए। जहां पर मनी यानी जो धन है, धन की संख्या दी गई हो, ठीक है ना, जहां पर नंबर्स की बात आ जाए, टाइम हो जाए या स्पीड की बात आ जाए, स्पीड में भी हम नंबर्स ही ले आते हैं। तो जहां कहीं नंबर्स की बात आ जाती है तो अगर उससे पहले हमको यूज करना है तो हमको ओवर का प्रयोग करना चाहिए। कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पर लिखे हुए हैं, मैं और बेहतर तरीके से आपको एक्सप्लेन करने का प्रयास करता हूं। जरा देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, पहला सेंटेंस लिखा है the temperature is five degrees above zero. ध्यान दीजिए यहां पर क्या लिखा हुआ है, the temperature. जब टेम्परेचर की बात आए तो आप अच्छे से अपने दिमाग में बिठा लीजिए कि टेम्परेचर वास्तव में क्या होता है। वो एक मिनिमम लेवल, हम किसी भी टेम्परेचर की बात करेंगे तो एक मिनिमम लेवल होगा या एक फिक्स्ड पॉइंट होगा, और इस स्केल पर भाई अब जब टेम्परेचर को जब मेजर किया जाएगा तो वो भी एक स्केल में, तो स्केल में जब वर्टिकल अपवर्ड हो, वो वर्टिकली जब वो ऊपर की ओर जा रहा हो तो फिर वहां पर हमको Above का प्रयोग करना चाहिए। ये चीजें हैं कुछ जो अपने दिमाग में हमेशा के लिए बिठा लेने लायक होती हैं। तो चलिए टेम्परेचर की बात हो गई, इसके लिए तो हम Above का ही प्रयोग करते हैं, ओवर का प्रयोग नहीं करते हैं। देखिए जैसे the summit of Everest is about 8000 metres above sea level. अब देखिए जरा, सी का यानी समुद्र का जो लेवल है, ठीक है ना, वो तो एक फिक्स्ड पॉइंट है, या वो सबसे जो मिनिमम लेवल है उस, उस मिनिमम लेवल से हम किसी दूसरी चीज की हाइट की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो जब हम हाइट की बात कर रहे हैं, वर्टिकल जा रही है वो हाइट, ठीक है, तो इस सेंस में भी हम Above का ही प्रयोग करते हैं। तो ये तो दो फिक्स चीजें हो गई। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर मोर देन, मैंने अगले सेंटेंसेस में मोर देन, चूंकि इसका मीनिंग क्या होता है मोर देन, अब यहीं पर सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होता है। चलिए देखिए जरा यहाँ पर we should value honour more than life. अब अच्छे से जरा देखिए यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि हमें ऑनर को ज्यादा वैल्यू देना चाहिए मोर देन की तुलना में, किसकी तुलना में, लाइफ की तुलना में। तो जीवन की तुलना में हमको ऑनर को अधिक वैल्यू देना चाहिए। अब यहां पर इस मोर देन, चूंकि मोर देन का मतलब तो Above भी होता है और ओवर भी होता है, यानी इन दोनों को ही हम मोर देन की मीनिंग को कन्वे करने के लिए यूज कर सकते हैं। अब आती है कंफ्यूजन वाली बात कि यहां पर अब हम किसका यूज करें, Above का यूज करें या फिर ओवर का यूज करें। ध्यान दीजिए ओवर लाइफ, हमें ओवर, चूंकि मोर देन यहां पर देख रहे हैं ना, ऑनर और लाइफ, ये दोनों, इन दोनों के बीच तुलना की जा रही है और ऑनर को अधिक वैल्यू देने की बात की जा रही है। अब यहां पर Above का यूज करें या ओवर का यूज करें, तो ध्यान दीजिए जहां कहीं पर भी नंबर्स की बात आए, देखिए जरा जहां कहीं भी over is used with numbers ages, अब नंबर्स किसी भी रूप में आए, चाहे वो एज का नंबर हो, चाहे मनी का नंबर हो, टाइम का नंबर हो या स्पीड का नंबर हो, अगर नंबर्स दिए होते हैं तो वहां पर हमें ओवर को प्रेफर करना चाहिए, ना कि Above को। अब अच्छे से देखिए जरा, देखिए जरा लाइफ और ऑनर, इन दोनों को आप नंबर्स में मेजर नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। ये नंबर्स यानी अनकाउंटेबल हैं, ठीक। तो अनकाउंटेबल जो चीजें आ जाएंगी वहां पर मोर देन की अगर बात आएगी तो आपको Above का प्रयोग करना चाहिए, ऐसा कॉमनली यूज किया जाता है और यहां पर ओवर का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। अच्छा, अगला सेंटेंस देखते हैं, applicants must be more than the age of 20। अब आप देख रहे हैं कि यहां पर भी मोर देन, अब ध्यान दीजिए, अब यहां पर हम Above का प्रयोग करें या ओवर का प्रयोग करें, ठीक है ना, Above या ओवर। तो अब देख लीजिए यहां पर the age of 20 लिखा हुआ है, ठीक है ना, तो more than the age of 20, आप यहां पर अब Above का प्रयोग भी कर सकते हैं और ओवर का प्रयोग भी कर सकते हैं, क्योंकि यहां पर नंबर दिया हुआ है, देख रहे हैं यहां पर नंबर भी दिया हुआ है। तो अब बच्चे लोग यहां पर देखने लगते हैं कि आखिर कई किताबों में यहां पर Above भी लिखा हुआ है और ओवर भी लिखा हुआ है, ठीक है। जैसे अगला ही सेंटेंस है, you have to be more than 18 to see this film. यहां पर तो स्पष्ट रूप से नंबर्स ही लिखा हुआ है और इस मोर देन के पहले आपको ओवर का प्रयोग करना चाहिए। ध्यान दें तो यहां पर ये इंटरचेंजेबल है। अगर यहां पर 18 नंबर्स लिखे हुए हैं तो हालांकि यहां पर स्वान जी साहब कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं कि नंबर्स अगर लिखे हों कहीं पर भी, एजेस में भी नंबर्स आ जाएं, मनी टाइम स्पीड में नंबर्स आ जाएं, तो नंबर्स के रिलेशन में आपको ओवर का प्रयोग करना चाहिए, ये ज्यादा कॉमन है। लेकिन बहुत सारी बुक्स में आपको यहाँ पर above the age of 20 ऐसा कुछ आपको लिखा हुआ मिलेगा, तो इसको भी यूज किया जाता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब हम एज की बात करते हैं तो ये इंटरचेंजेबल हो जाता है, हम ओवर का भी प्रयोग कर सकते हैं और Above का भी प्रयोग कर सकते हैं, राइट। अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं। His expenses are more than her means. अब यहां पर उसके संसाधन और एक्सपेंसेस, अब एक्सपेंसेस और जो मीन्स हैं ये भी वास्तव में ये नंबर्स में नहीं होते हैं, ठीक है। अब अगर नंबर्स में नहीं है तो बस सिंपल सी बात है कि आप यहाँ पर Above का प्रयोग करेंगे। तो कंफ्यूजन की बात यहाँ पर क्या रह गई? कंफ्यूजन की बात सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर यह रह जाती है कि जहां कहीं भी नंबर्स की बात आए तो नंबर्स में तो अकेले हम क्या कर सकते हैं कि ये इंटरचेंजेबल हो सकता है, but according to Michael Swan हमें नंबर्स के पहले भी ओवर का ही प्रयोग करना चाहिए।
तो प्यारे बच्चों, अब हम लोग इस वीडियो के अंतिम स्लाइड में आ चुके हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक इसे लाइक नहीं किया है, कमेंट नहीं ड्रॉप किया या अपने फ्रेंड्स को शेयर नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए, क्योंकि ये हम जैसे यूट्यूबर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आपका तो कुछ भी नहीं जाता, बट सिंपली आपको एक लाइक करना होता है, एक कमेंट ड्रॉप करना होता है और साथ ही अपने फ्रेंड्स को शेयर कर देना होता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और शेष बचे हुए जितने भी concepts हैं उन्हें भी पढ़ लेते हैं। देखिए जरा यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। Above का एक मतलब होता है बियॉन्ड, ध्यान दीजिए, Above मीन्स बियॉन्ड। अब यहाँ पर बियॉन्ड का क्या मतलब होता है? से परे, यानी कोई चीज है एक लिमिट से कोई चीज परे होती है। और अच्छी तरीके से समझिए जरा यहाँ पर क्या लिखा है, because of being too good. Suppose कोई व्यक्ति कुछ बहुत ही ज्यादा अच्छा है, ठीक है ना, तो वो बुराइयों से परे हो जाता है, बियॉन्ड हो जाता है। तो इस सेंस में हम यहाँ पर Above का प्रयोग करते हैं। या टू ग्रेट, कोई बहुत ही ज्यादा महान होता है या कोई बहुत ही ऑनेस्ट हो सकता है, तो अब अगर कोई बहुत ज्यादा ऑनेस्ट होता है तो वह संदेह से परे हो जाता है, बाहर हो जाता है। तो इस सेंस को कन्वे करने के लिए हम क्या करते हैं, इस बियॉन्ड की मीनिंग को कन्वे करने के लिए हम वहां पर Above का प्रयोग कर सकते हैं। देखिए जरा यहां पर कुछ सेंटेंसेस लिखे हुए हैं। He is Above suspicion, यानी वह कोई बंदा है वो इतना ज्यादा ऑनेस्ट है, इतना ऑनेस्ट है वो कि वह सस्पिशन यानी संदेह से परे हो जाता है, यानी उस पर संदेह नहीं किया जा सकता। इसी तरीके का ये सेंटेंस है, his behaviour is above reproach, यानी उसका बिहेवियर इतना ज्यादा अच्छा है कि वो रिप्रोच से परे है, ठीक है ना। इस तरीके की मीनिंग को कन्वे करने के लिए भी हम Above का प्रयोग करते हैं, यानी बियॉन्ड, ठीक है, इस मीनिंग को कन्वे करने के लिए। जैसे यहां पर क्या है, he is not above lying, यानी वो झूठ बोलने से परे नहीं है। When necessary, जब आवश्यक हो तो वह झूठ, ऐसा नहीं कि वो झूठ नहीं बोल सकता, जी हाँ वह झूठ बोल सकता है, ऐसा इसका कुछ मीनिंग है। वेल, अब यहां पर देखिए हम देखते हैं अगली मीनिंग क्या है। Above is used to indicate preference और सूटेबिलिटी। ध्यान दीजिए, जब हम किसी चीज को, किसी एक चीज को किसी दूसरी चीज से ज्यादा प्रेफर कर रहे हैं तो उस प्रेफरेंस को शो करने के लिए, इंडिकेट करने के लिए हम Above का प्रयोग कर देते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर sentence, I would choose the blue dress, मैं ये ब्लू ड्रेस चूज करूंगा Above the red one, यानी आपके सामने दो ड्रेसेस हैं, एक रेड कलर की एक ड्रेस है और एक ब्लू कलर की ड्रेस है। अब उन दोनों में से अगर आप किसी एक को प्रेफर करेंगे तो इस प्रेफरेंस की मीनिंग को कन्वे करने के लिए आप यहाँ पर Above का प्रयोग कर सकते हैं। ओके, जैसे safety should be above all else, यानी हम जो सेफ्टी यानी सुरक्षा होती है वो सबसे ऊपर होती है, ठीक है ना। तो प्रेफर्ड यानी यहाँ पर सेफ्टी को हर चीज हर दूसरी चीज से ज्यादा प्रेफर किया जा रहा है, तो प्रेफरेंस की मीनिंग को कन्वे करने के लिए हम यहाँ पर Above का प्रयोग कुछ इस तरीके से कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए, above is used to indicate louder and clearer sound, means sound के रिलेशन में हम Above का प्रयोग कर सकते हैं। जब हम दो प्रकार के साउंड्स हों और उन साउंड्स से कोई एक आवाज निकल करके आती है, ऊपर निकल करके आती है और हम उसे सुन पाते हैं या नहीं सुन पाते हैं, कोई दूसरी साउंड ज़्यादा तेज है हम उसे नहीं सुन पाते हैं, तो इस यानी साउंड के लाउडर और क्लियरर साउंड के लिए भी हम यहाँ पर Above का प्रयोग कुछ ऐसे कर सकते हैं, जैसे he could not hear me, वो मेरी आवाज़ नहीं सुन सका, ठीक, he could not hear me, वो मेरी आवाज़ नहीं सुन सका क्योंकि मेरी आवाज़ धीमी थी और ट्रैफिक की आवाज़ क्या थी, ट्रैफिक का जो शोर था वो कुछ ज़्यादा था, ठीक है ना। तो यहाँ पर इस मीनिंग को कन्वे करने के लिए आप Above का प्रयोग कर सकते हैं, यानी वो मेरी आवाज़ नहीं सुन सका, ट्रैफिक की शोर के ऊपर अगर मेरी आवाज़ होती, ठीक है ना, तो मेरी आवाज़ सुन लेता, बट यहाँ पर क्या है, ट्रैफिक की आवाज़ ज़्यादा थी इसलिए वो मेरी आवाज़ को सुन नहीं पाया, ठीक। तो यहाँ पर ऑफ साउंड यानी साउंड के रिलेशन में हम लाउडर एंड क्लियरर वॉइस के लिए हम इस Above का प्रयोग भी कर सकते हैं। यह बहुत ज़्यादा सारे uses तो नहीं है Above के, लेकिन जितने भी हैं वो बड़े ही इंपॉर्टेंट हैं और कंफ्यूजिंग है, इसलिए इस वीडियो को आशा करता हूं आपने पूरा देखा होगा, एक बार फिर से जरूर देख लीजिएगा।